नमस्कार साथियों, जय हिंद। Study exam academy परिवार में आप सभी का स्वागत है। मैं राजपाल कूदना आप सभी के सामने जनवरी और फरवरी 2020 के लिए महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के प्रश्न लेके आया हूं, जो कि परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। हमारी कोशिश रही यही रहेगी कि किसी भी एग्जाम हो, चाहे इंडिया लेवल का हो, चाहे राजस्थान लेवल का हो, चाहे अन्य किसी स्टेट का हो, उसमें इन करंट अफेयर्स से शत प्रतिशत प्रश्न आने की संभावना रहेगी। एक भी प्रश्न बाहर जाने की कोई संभावना नहीं है। इसीलिए हम इसी उद्देश्य से राकेश गीटाला सर ने ये लक्ष्य रखा था कि क्यों ना एक घंटा बच्चों के लिए अलग से निकाल कर और यूट्यूब के माध्यम से अधिक से अधिक बच्चों तक ये वीडियो पहुंचाया जा सके और उन्हें ये लाभ मिल सके। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और अन्य सभी दोस्तों के साथ भी शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। तो चलो चलते हैं अपने प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर। पहला प्रश्न है, हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्री ने किस राज्य को मातृ वंदना योजना के उत्कृष्ट क्रियान्वयन के लिए सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है मध्य प्रदेश राज्य को। अगला प्रश्न दूसरा, और इस प्रश्न के ऊपर आप लगाइए स्टार, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से यदि 2020 का आज आप कोई भी कंपटीशन एग्जाम दोगे तो उसमें ये प्रश्न आपको छपा मिलेगा। किस अफ्रीकी देश ने टिड्डी दल के प्रयोग टिड्डी दल के प्रकोप को राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है? तो किस अफ्रीकी देश ने टिड्डी दल के प्रकोप को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? तो ये देश है कोई और नहीं, ये दक्षिणी अफ्रीकी देश है समानिया। देश का क्या नाम है? देश का नाम है सामान्य। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपके सामने, केंद्रीय बजट 2020-21 जारी किया गया है। आप सभी को पता होगा कि जो केंद्रीय बजट है 2020-21 का वो जारी हो चुका है। इसके अनुसार 2019 और 20 में राजकीय घाटा रहा है। तो 2019 और 20 में देश को कितना घाटा हुआ है सरकारी, तो ये हुआ है 3.8%। कितना घाटा हुआ है? 3.8% घाटा हुआ है पिछले 2019-20 में। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, नीचे हमें कमेंट करके बताएं, क्योंकि आप वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक और कमेंट करना भूल जाते हैं। और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जितने भी ग्रुप से आप जुड़े हो सभी ग्रुप से के पास ये वीडियो पहुंचाएं। और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। आप सब्सक्राइब करोगे तो हम अपना आने वाला अगला वीडियो आप तक जल्दी से पहुंचा सकेंगे।
हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलिया ओपन के पुरुष सिंगल्स का खिताब जीता है? यह प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, स्टार लगा लीजिए, क्योंकि हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ओपन की जो टूर्नामेंट है टेनिस की वो पूरी हो चुकी है। तो इसका ऑस्ट्रेलिया ओपन में पुरुष सिंगल्स का खिताब पूछा गया है, किसने जीता है? तो ये जीता है नोवाक जोकोविच ने। किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। अब मैं आपको यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बता देता हूँ जो इससे एक्स्ट्रा प्रश्न आने की संभावना है। यह है नोवाक जोकोविच। तो सबसे पहले इनके बारे में जानते हैं। तो नोवाक जोकोविच है, इनका संबंध भी पूछ लिया जाता है कई बार परीक्षा में कि इनका संबंध किस देश से है। तो नोवाक जोकोविच का संबंध है सर्बिया से। और ये जो प्रतियोगिता हुई थी टेनिस की, ये कहाँ पर हुई थी? ये हुई थी मेलबर्न में। क्या हुई थी? मेलबर्न में ये टूर्नामेंट आयोजित हुई थी। और इसके बारे में एक्स्ट्रा बता देता हूँ आपको कि इसने ऑस्ट्रेलिया के किसको हराया था वो भी बता देता हूँ। ऑस्ट्रेलिया के जो डोमिनिक थीम को हराकर सत्रहवीं बार ग्रैंड स्लैम जीता है नोवाक जोकोविच ने। जोकोविच ने आठवीं बार ऑस्ट्रेलिया ओपन का ये खिताब जीता है। कितनी बार जीत चुके हैं ये? आठ बार। ये आठवीं बार अब बार जीत चुके हैं। और जो ये टूर्नामेंट है ये कब होती है? ये प्रतिवर्ष जनवरी और फरवरी महीने में आयोजित की जाती है। और इसके बारे में बता देता हूँ, जो इसका मैदान होता है तो इस मैदान को कहते हैं हार्ड कोर्ट। ये जो ये टूर्नामेंट होती है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ये हार्ड कोर्ट घास के मैदान में खेली जाती है। ये भी आप ध्यान रखना, पूछा जा सकता है आपको। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपके सामने, ऑस्ट्रेलिया ओपन में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? पहले हमने पुरुष के बारे में पढ़ा, पुरुष का जीता था नोवाक जोकोविच ने। ये प्रश्न आप नोटबुक में लिख लेना ताकि आपको याद करने में कोई समस्या ना हो, और एग्जाम टाइम में आप इसको एक बार जरूर देख के जाना, क्योंकि ये प्रश्न आपको छपे मिलेंगे पेपर में। यदि आप अभी नहीं लिखोगे देखोगे तो एग्जाम दे के आने के बाद ये वीडियो देखना ही मत, क्योंकि ये प्रश्न आपको छपे हुए जरूर मिलेंगे और फिर अपने आप में पछतावा होगा। तो यहाँ महिला एकल का खिताब पूछा है, तो महिला एकल का खिताब जीता है सोफिया केनिन ने। किसने जीता है? सोफिया केनिन। अब बात करते हैं इनका संबंध, तो इनका संबंध है अमेरिका से। सोफिया केनिन कहाँ की है? यह है अमेरिका की। अगला प्रश्न, बने रहिए Study Exam Academy के साथ दोस्तों। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया ओपन में पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? अब पुरुष युगल का, वो तो एकल का खिताब था, अब पुरुष युगल का खिताब पूछा गया है, तो ये जीता है राजीव रामा और जो सेल्सबरी, इन दोनों ने जीता है मिलकर। राजीव रामा, जो सेल्सबरी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, ऑस्ट्रेलिया ओपन में महिला युगल का खिताब किसने जीता है? पहले हमने पढ़ा था पुरुष एकल युगल का, अब पढ़ते हैं महिला युगल का। तो महिला युगल का खिताब जीता है टीमिया बाबोसा और क्रिस्टिना ने। टीमिया बाबोसा और क्रिस्टीना ने यह खिताब अपने नाम किया है।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है अगला महत्वपूर्ण, स्टार लगा लेना इस पर भी। हाल ही में बेटी पढ़ाओ योजना का नाम बदलकर किया गया है। जो योजना है हाल ही में बेटी पढ़ाओ, तो इस योजना का नाम बदल दिया गया है और इसका नाम कर दिया गया है बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी बेटी पढ़ाओ योजना का नाम बदल कर ये किया गया है, इसलिए महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न आपके सामने है दोस्तों स्क्रीन पर। हाल ही में बोगीबिल पुल का नाम बदल कर किया गया है, तो बोगीबिल पुल का नाम भी बदल दिया गया है और इसका नाम कर दिया गया है अटल सेतु। सेतु का मतलब पुल ही होता है, अटल सेतु। प्रश्न आपको यदि याद नहीं कर पा रहे हो तो वीडियो को दोबारा देखना और कहीं नोटबुक में लिख लेना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। ICC cricket of the year किसे चुना गया है? ICC cricket of the year चुना गया है बेन स्टोक्स, जो कि इंग्लैंड के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है वो हमें दिवस से संबंधित लेकर आया हूँ जनवरी के लिए। तो विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है, कब मनाया गया है? ये मनाया गया है चार फरवरी को। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न आपके लिए फिर से मैं लेके आया हूँ। जैसे कि आपको पता होगा जो विश्व कैंसर दिवस मनाया गया था, इसकी इस बार थीम क्या थी? इसकी थीम जो 2019 में थी वो 2020 में और 2021 तक यही एक ही थीम रहने वाली है। इसकी थीम है मैं हूँ और मैं रहूँगा, मैं हूँ और मैं रहूँगा, ये विश्व कैंसर दिवस की थीम थी। बात करते हैं यहाँ पर दो फरवरी की। तो अगला प्रश्न देखो यहाँ पर, हाल ही में बाफ्टा अवार्ड से बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे जीता है? बाफ्टा अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो ये अवार्ड जीता है उन्नीस सौ सत्रह ने। बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? उन्नीस सौ सत्रह में। और मैं बता देता हूँ कि जो 2019 का जो इक्यानवा ऑस्कर अवार्ड मिला था वो मिला था ग्रीन बुक को। कौन सी फिल्म को? ग्रीन बुक फिल्म को 2019 का ऑस्कर अवार्ड मिला था। और जो 2020 के लिए, जो 19 के लिए कौन सी फिल्म नामित हुई थी ऑस्कर अवार्ड के लिए, तो जो गली बॉय फिल्म है इसको नामित भी किया गया था। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में माल्टा योजना का आयोजन किया जा रहा है। तो माल्टा योजना का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है कोलकाता में। माल्टा योजना का आयोजन कोलकाता, जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है, और यहाँ की मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी। और जो ये माल्टा अभियान है इस ये किससे संबंधित है? ये है इंडियन नेवी से। इसका आयोजन कौन कर रही है? इंडियन जो नेवी है ये कर रही है। अगला प्रश्न देखो, कोरोना वायरस के बारे में आप सभी जानते होंगे। तो कोरोना वायरस के कारण भारत के किस राज्य द्वारा राजकीय आपदा की घोषणा की गई है? कोरोना वायरस के कारण भारत के किस राज्य द्वारा राजकीय आपदा की घोषणा की गई है? तो इसका राइट आंसर है केरल। केरल की राजधानी पता होगी आपको, तिरुवनंतपुरम। और जो कोरोना वायरस है इसकी शुरुआत हुई थी चीन के वुहान शहर से, और इसमें कम से कम 400 से अधिक लोग मर गए हैं इस कोरोना वायरस के कारण। अगला देखो, हाल ही में इराक का नया प्रधानमंत्री कौन बना है? तो इराक के नए प्रधानमंत्री बने हैं मोहम्मद अलावी। इराक के अभी हाल ही में नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? मोहम्मद अलावी। बात करते हैं इराक की, तो इराक की राजधानी है बगदाद। इराक की राजधानी है बगदाद, मुद्रा है यहाँ की दिनार, और प्रधानमंत्री है मोहम्मद अलावी। अगला प्रश्न आपके सामने है, वन नेशन वन कार्ड योजना कब लागू होगी? तो one nation one ration card जो योजना है ये लागू होगी जून 2020 से। जून 2020 से। बात करते हैं वन नेशन वन कार्ड योजना, जो स्टार लगाना परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इससे संबंधित कोई भी सवाल आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा। जून 2020 में ये संपूर्ण भारत में लागू होगी। उपभोक्ता मामले के अभी जो मंत्री है रामविलास पासवान, इन्होंने इसको लॉन्च किया है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र, गुजरात को अंतर्राज्यीय राशन कार्ड पोर्टेबिलिटी से जोड़कर इस योजना की शुरुआत की गई है। बात करते हैं नोडल एजेंसी की, तो ये खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग, और इसका जो उद्देश्य है वो one nation one ration card का योजना का, तो इसका उद्देश्य बता देते हैं हम। इसका उद्देश्य है, इसका लाभ आंतरिक प्रवासन करने वाले लोगों को होगा, जो एक स्थान से दूसरे राज्य में जाते हैं, एक स्थान से दूसरी जगह पर जो लोग जाते हैं उनको इसका फायदा होगा। जैसे कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई में मौसमी प्रवासन करने वाले व्यक्तियों को इसका लाभ मिलेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार मौसमी प्रवासन करने वाले व्यक्तियों की संख्या 4.1 करोड़ है। 2011 की जनगणना के अनुसार कितने लोग हैं जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, एक राज्य से दूसरे राज्य में, तो ऐसे लोगों की संख्या है 4.1 करोड़, ये ध्यान रखना। और विवाह विवाह के बाद दूसरे राज्य में जाने वाली जो महिलाएं हैं उनको भी इसका लाभ मिलेगा, क्योंकि कुछ महिलाएं ऐसी है जो विवाह होने के बाद दूसरे राज्य में चले जाती है और उनको वहाँ पर लाभ नहीं मिल पाता है। तो ये जो one nation one ration card योजना है, इसका लाभ अब पूरे भारत में आप कहीं पर भी ले सकते हो। बहुत ही अच्छी योजना ये निकाली गई है। उपभोक्ता मामले के मंत्री कौन है? रामविलास पासवान के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है।
अगला प्रश्न, जनवरी को किस दिन के रूप में मनाया जाता है? जो जनवरी महीना है इसको किसके रूप में मनाया जाता है? तो इसको मनाया गया था वैश्विक परिवार दिवस के रूप में, वैश्विक परिवार दिवस के रूप में। अगला प्रश्न, विश्व अनाथों का दिवस, विश्व अनाथों का विश्व दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व अनाथों का विश्व दिवस मनाते हैं 6 जनवरी को। कब मनाते हैं? 6 जनवरी को ये मनाया गया। अगला प्रश्न, हाल ही में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? तो विश्व हिंदी दिवस प्रतिवर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछ लिया जाए तो मनाते हैं 14 सितंबर को। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय का ध्यान रखना, गुमराह कर सकते हैं परीक्षा में आपको। अगला प्रश्न, लाल बहादुर शास्त्री की पुण्यतिथि किस दिन मनाते हैं? तो हाल ही में मनाई गई है लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि, तो ये मनाई गई है 11 जनवरी को, 11 जनवरी को। अगला प्रश्न आपके सामने साथियों, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी को। ये आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे साथियों। Study exam academy टीम के द्वारा इन प्रश्नों को काफ़ी मेहनत करके आपके लिए प्रस्तुत किया है। वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आने वाला नया वीडियो हम आपको जल्द ही पहुंचा सके आपके पास। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर करने से क्या होगा, सभी दोस्तों को इसका लाभ अवश्य मिलेगा। तो बने रहिए आपके अपने चैनल के साथ। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट ज़रूर करें।